नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। CSC के माध्यम से लोगों को आधार सुपरवाइजर बनाया जा रहा है। तो अगर आप एक CSC vle हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और आप लोग भी अपने CSC सेंटर के माध्यम से लोगों को आधार सुपरवाइजर बनाना चाहते हैं, उनको जॉब दिलाना चाहते हैं, जहां पर उनको प्रति महीने 20 से पच्चीस हज़ार रुपये तक की सैलरी भी दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में जानेंगे किस प्रकार से आप लोग CSC के द्वारा लोगों का आधार सुपरवाइजर के लिए रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे और किस प्रकार से उनका पेमेंट कटाएंगे और कमीशन आपको कितना मिलेगा। कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करके ऑन कर दीजिएगा, ताकि आप इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। तो आप सभी को अपनी CSC डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से आधार सुपरवाइजर का रजिस्ट्रेशन करने के लिए अपने कंप्यूटर में एक नया ब्राउज़र ओपन करेंगे और आपको सर्च कर लेना है CSC ग्रामीण नौकरी डॉट इन। इसकी ऑफिशियल साइट पर आप सभी को आ जाना है। आ जाने के बाद इस प्रकार से आप सभी के सामने ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ देखेंगे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला है CSC MIS expert apply, दूसरा यहाँ पर है डीजीएम स्कीम, तीसरा यहाँ पर है आधार सुपरवाइजर। तो यहाँ पे आधार सुपरवाइजर का अप्लाई करने से पहले आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि जिस व्यक्ति का आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं वो CSC vle नहीं होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि उसके पास आधार सुपरवाइजर का ऑपरेटर सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी जाकर आप उसका आवेदन कर सकते हैं। तो आइए आवेदन करने के लिए आपको अप्लाई हेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई हेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर प्रायोरिटी डिस्ट्रिक्ट लिस्ट आ जाएगा, यानी कि कौन-कौन से स्टेट के कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट में ये सर्विस फिलहाल लाइव है और कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट के कौन-कौन से राज्य के लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप अपना स्टेट चेक कर लेंगे, अपना डिस्ट्रिक्ट चेक कर लेंगे। यहाँ पर टोटल जो है 59 स्टेट और 59 डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर दिया गया है। तो अगर आपके स्टेट का नाम इस लिस्ट में है और आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम इस लिस्ट में है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो आवेदन करने के लिए आपको इस पर टिक करना है I have accepted terms and conditions. इसके बाद यहाँ पर आपको एक्सेप्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप एक्सेप्ट पे क्लिक करते हैं तो आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ आपको ऑप्शन दिखाई देगा login as a VLE और यहाँ पर डायरेक्ट आपको, अ, जो है ईमेल मोबाइल का भी ऑप्शन दिखता है। तो अगर आप एक CSC vle हैं तो आपको login as a VLE पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आप अपनी CSC आईडी के माध्यम से इसके अंदर लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन हो जाने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे आएंगे, कॉर्नर पे आपको दिखाई देगा आधार सुपरवाइजर, इस पे क्लिक करोगे यहाँ आपको ऑप्शन दिखाई देगा रजिस्ट्रेशन का। यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन पेज खुल जाएगा, जहां पर आपको उस व्यक्ति का एक वैलिड ईमेल आईडी डालना है, उसका मोबाइल नंबर यहां डालना है और फिर आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है।
तो जैसे ही आप लोग ओटीपी डालकर वेरीफाई करते हैं तो इस प्रकार से आप सभी के सामने आपका रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल में उस व्यक्ति के आधार कार्ड में जैसा इन्फॉर्मेशन है सेम टू सेम आपको वही फिल करना है, कुछ भी अपने मन से एक्स्ट्रा वर्ड या एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं डालना है। तो यहाँ पे उसका फर्स्ट नेम में फर्स्ट नेम डालेंगे, कोई अगर मिडल नेम है तो मिडल नेम डालेंगे, लास्ट नेम है तो लास्ट नेम में डालेंगे, और अगर ओनली सिंगल नेम है तो आपको ओनली फर्स्ट नेम में ही टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पर जो भी उसका जेंडर है वो आप जेंडर चूज़ कर लेंगे, उसका जो भी डेट ऑफ बर्थ है तो वो आप यहाँ से डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी उसका डेट ऑफ बर्थ होगा इस प्रकार से कैलेंडर पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप जो है ईयर को सेलेक्ट करेंगे। चलिए हम यहाँ पे एक ईयर को हम सेलेक्ट कर लेते हैं आपको दिखाने के लिए। तो इस प्रकार से हमने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे मंथ सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे हम तारीख को सेलेक्ट करेंगे। इस प्रकार से देख सकते हैं उसका डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। मैरिटल स्टेटस में आएंगे, अगर उसकी शादी हो गई है तो मैरिड करेंगे, अगर शादी नहीं हुई तो सिंगल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद उसके गार्जियन यानी कि उसके पिता का नाम यहाँ डालेंगे, उसकी माता जी का नाम आप यहाँ डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर करंट एड्रेस यानी कि उसके आधार में जैसा एड्रेस है वैसा ही एड्रेस आपको फिलअप करना है। तो उसका जो भी करंट एड्रेस है वो करंट एड्रेस प्रॉपर यहाँ पे डालेंगे, उसका अपार्टमेंट या हाउस नंबर, उसका सिटी का नाम या कॉलोनी का नाम, उसका एरिया पिन कोड डालेंगे। यहाँ पर जो भी उसका पोस्ट ऑफिस है वो डालेंगे। यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे उसका स्टेट का नाम डाल देंगे। और इसके बाद यहाँ पे ये पूछ रहा है करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर आपका सेम है तो आप यहाँ पे देखिए ऑप्शन लिखा है सेम एज अबव, तो इस पर टिक करोगे तो आपका करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। लेकिन अगर आपका करंट एड्रेस अलग है और परमानेंट एड्रेस अलग है तो फिर आप अलग-अलग डिटेल्स फिल करेंगे। और इसके बाद फिर नीचे आएंगे, यहाँ आपको ऑप्शन दिखाई देता है एजुकेशन का, तो एजुकेशन पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे उस जो मिनिमम एजुकेशन है वो ट्वेल्थ पास होने चाहिए, अगर उससे ऊपर है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर दसवीं पास है या आठवीं पास है तो यहाँ पर आप नहीं सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बारहवीं से ही स्टार्टिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार से हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद ये एजुकेशन पूछ रहा है तो यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आएंगे नीचे, अब ये पूछ रहा है क्या आ, उसको कुछ एक्सपीरियंस है, अगर काम करने का कुछ भी एक्सपीरियंस है तो वो आप यहाँ पे यस करके उसकी डिटेल देंगे। अगर एक्सपीरियंस नहीं है, फ्रेशर है तो नो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जॉब लोकेशन पूछ रहा है, यहाँ पे आपको तीन जॉब लोकेशन, लोकेशन दिया जाएगा। जैसे कि फर्स्ट आप जिस भी स्टेट में काम करने की इच्छुक हैं वो आप सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि उत्तर प्रदेश में इच्छुक हूँ मैं आगरा डिस्ट्रिक्ट में। इसके बाद सेकंड जॉब लोकेशन पूछ रहा है तो सेकंड जॉब लोकेशन जो है मैं यहाँ पर दिल्ली सेलेक्ट करूँगा। तो चलिए यहाँ पे हम दिल्ली सेलेक्ट कर लेते हैं इस प्रकार से। और यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में आप काम करने की इच्छुक हैं। और इसके बाद फिर यहाँ पर तीसरा जॉब लोकेशन पूछ रहा है, तो जो भी आप इसमें काम करने की इच्छुक हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इस प्रकार से हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे आपने तीन स्टेट अलग-अलग और तीन डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट किए हैं। अब इन तीनों में से कोई एक आपको काम करने के लिए दिया जाएगा, ठीक है। ये आपके ऊपर नहीं है, ये उन सेंटर वालों के ऊपर है, वो आपको कहाँ पर दें इन तीनों में से। तो इसीलिए आपको यहाँ पर तीन स्टेट और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करवाए गए हैं, ठीक है। अब इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ आपको पूछ रहा है यूआईडीएआई सर्टिफिकेट डिटेल्स। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जिनके पास आधार सुपरवाइजर या ऑपरेटर सर्टिफिकेट होगा उन्हीं का ही आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको उस व्यक्ति का सुपरवाइजर सर्टिफिकेट या ऑपरेटर नंबर डालना पड़ेगा। यहाँ पे देखेंगे स्टार मार्क लगा है, तो जितने भी ऑप्शन में स्टार मार्क लगे हैं सभी ऑप्शन को फिल करना मैंडेटरी होता है। तो यहाँ पे उस व्यक्ति का जो भी सर्टिफिकेट नंबर है वो आप यहाँ पे उसका सर्टिफिकेट नंबर टाइप करेंगे इस प्रकार से। और इसके बाद यहाँ पर उस व्यक्ति का जो सर्टिफिकेट है उसका पीडीएफ साइज़ बनाकर आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद यहाँ पर उस व्यक्ति का एक रिज्यूम भी अपलोड करना पड़ेगा। तो रिज्यूम आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, अगर उस व्यक्ति के पास पहले से बना हुआ है तो उसी को आप स्कैन करेंगे पीडीएफ रूप में और फिर इसके बाद यहाँ पे अपलोड करेंगे। अपलोड कर देने के बाद यहाँ पे आपको टिक करना है और फिर सीधा आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। यहाँ पे देखेंगे कुछ इन्फॉर्मेशन बताई गई है, तो यहाँ पर इसे आप रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेस हो जाएगा और इसके बाद ये जो एप्लीकेशन है पहुँच जाएगा C S C E Y D team के पास में। उसके बाद उसका वेरिफिकेशन वगैरह किया जाएगा। अगर डॉक्यूमेंट्स और डिटेल्स सब कुछ सही पाए जाते हैं तो उस व्यक्ति को इंटरव्यू करने के लिए बुलाया जाएगा, जिसके बाद अगर उसमें सिलेक्शन होता है उसका तो उसको जॉब मिल जाएगा और फिर जो भी उसकी सैलरी होगी वो उसको दिया जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग अपने CSC डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से लोगों का आधार सुपरवाइजर के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग ऐसे समझ गए हैं। और वीएलई का जो कमीशन है आप रजिस्ट्रेशन चार्ज सौ रुपये चार्ज कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसे समझ गए हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।